हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का अपने चैनल T10 study पर। आज हम लोग एक नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं, control and coordination, ठीक है, यानी नियंत्रण और समन्वय। इससे पहले मैंने 10वीं कक्षा का जो बायोलॉजी का चैप्टर है उसमें से मैंने लाइफ प्रोसेस करा रखा है, रिस्पायरेशन करा रखा है, ट्रांसपोर्टेशन करा रखा है और एक्सक्रिएशन करा रखा है। यदि आपने उसे नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में चेक कर लीजिए, मैंने सभी का अलग अलग प्लेलिस्ट बना रखा है, उसमें सभी आपको एक साथ मिल जाएंगे। ठीक है, आज का हम लोगों का टॉपिक है नियंत्रण और समन्वय। नियंत्रण और समन्वय है क्या? ठीक है, तो देखिए, हमारे शरीर में बहुत सारे अंग हैं और इन सभी अंगों का एक साथ एक ही चीज़ पर फोकस करके काम करना कैसे होता है, ठीक है, उसी चीज़ के बारे में हम लोग इस चैप्टर में डिस्कस करेंगे। जैसे मान लीजिए कि हमारे शरीर में बहुत सारे अंग हैं, जैसे सपोज करते हैं हमारा आँख है, ठीक है, या फिर पैर की बात कर लें, या फिर जो भी अंश हैं, या आंतरिक ग्रंथियां हैं, ठीक है, बहुत सारे ग्रंथियां हैं। तो ये सभी ग्रंथियां हमारे शरीर में एक साथ वर्क करती हैं। तो एक साथ जो काम करती है तो इनमें समन्वय कैसे होता है, किस तरीके से एक साथ काम करती है। तो देखिए, इन सभी ग्रंथियों का या अंगों का, जितने भी हमारे शरीर में अंग हैं, या डायरेक्ट कर लें अंग तंत्र, ठीक है, अंग तंत्र में जितने भी अंग हैं उन सभी का एक साथ समन्वय स्थापित करने के लिए उस पर नियंत्रण काफ़ी ज़रूरी है, बहुत हद तक नियंत्रण ज़रूरी है, तभी हम लोग कोई काम कर पाएंगे। मान लीजिए कि हम कोई भी काम कर रहे हैं, अगर कोई भी काम कर रहे हैं, सपोज कीजिए, जैसे कि मान लीजिए कि हम लोग को चलना है आगे, अब चलना है तो चलने के लिए हमारे शरीर में बहुत सारे अंग हैं जो वर्क करेंगे। जैसे कि हाथ हमारा सबसे पहले तो पैर काम करेगा मूव करने के लिए, उसके साथ साथ हमारे शरीर के और जो भी मांसपेशियां हैं वो भी एक साथ वर्क करेंगे, तब हम आगे की ओर चल पाएंगे। तो इन सभी में समन्वय स्थापित करने के लिए सभी पर control होना बेहद ज़रूरी है। ठीक है, तो ये कैसे होता है control, इसी सब चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे। जनरली अगर हम बात करें जंतुओं में, ठीक है, जंतुओं की बात करें तो जंतुओं में पाया जाता है एक प्रकार की विशेष प्रकार की कोशिका जिसको बोलते हैं तंत्रिका कोशिका। ठीक है, और तंत्रिका कोशिका के साथ साथ इसमें हार्मोन भी उत्तरदायी होता है। जो भी क्रियाएं होती हैं हमारे शरीर में उन सभी को समन्वय करने के लिए, सभी पर नियंत्रण रखने के लिए या तो तंत्रिका कोशिका या तो हार्मोन उत्तरदायी होता है। ठीक है, हम आज के क्लास में डिस्कस करेंगे पौधे में किस प्रकार से होता है। ठीक है, जैसे कि हम लोग और भी आगे डिस्कस करेंगे, आज हम लोग डिस्कस करेंगे कि एक कोशिकीय पौधों में जो नियंत्रण और समन्वय होता है वो कैसे होता है।
तो देखिए, एक कोशिकीय जो पौधे होते हैं उनका शरीर केवल और केवल एक कोशिका का बना होता है, ठीक है, चाहे पौधे या जंतु कह लें, ठीक है, उनका शरीर क्या होता है, एक कोशिका का बना होता है। चूँकि एक ही कोशिका है तो उनमें ज़्यादा ये नहीं है कि हाँ कि ये अंग एक साथ काम करेगा फिर वो अंग काम करेगा, ऐसा तो कोई बात नहीं है। एक ही कोशिका है और उसी एक कोशिका के माध्यम से ही उनके शरीर में क्या होगा, नियंत्रण और समन्वय होगा। तो पूछा जाता है कि एक कोशिकीय पौधे में नियंत्रण और समन्वय कैसे होता है, तो याद रखिएगा एक कोशिकीय पौधे या फिर जंतु जो होते हैं उनमें उन्हीं एक ही कोशिका के माध्यम से क्या होता है, नियंत्रण और समन्वय पाया जाता है। अगर पौधे हैं तो पौधे में आपका हार्मोन हो जाएगा और अगर जंतु है तो हार्मोन और तंत्रिका तंत्र दोनों हो जाएगा। लेकिन जो निम्न श्रेणी के होंगे उनमें जरूरी नहीं कि सभी में नर्व सेल होगा ही होगा, ठीक है। अब देखिए, अक्सर हमने एक चीज़ गौर किया होगा कि जब भी हम कभी छुई मुई के पौधा का जो पत्ती होता है, चलिए आगे हम लोग देखते हैं, छुई मुई की जो पत्ती होती है, आपने अक्सर देखा होगा कि छुई मुई की जो पत्ती होती है उसको जब हम छूते हैं तो वो क्या हो जाता है, आपस में चिपक जाता है, मुरझा जाता है, नहीं कहते हैं कि शर्मा गया, है ना। तो वही बात होता है कि जब भी हम कभी छुई मुई की पत्ती को छूते हैं तो वो आपस में चिपक जाता है। ऐसा क्यों होता है? तो होता क्या है कि छुई मुई की पत्ती को जैसे ही हम छूते हैं तो क्या होता है, उस पर बाह्य स्पर्श करते हैं और जैसे ही उस पर बाह्य स्पर्श किया जाता है यानी बाहरी स्पर्श होता है तो उनकी पत्ती में जो जल पाए जाते हैं, है ना, पत्ती में जो जल होता है उनमें क्या होता है, त्वरित गति होता है। और ये त्वरित गति होने के वजह से क्या होता है कि पत्ती में जो पानी होता है त्वरित गति के वजह से क्या होता है कि पत्ती के शीर्ष भाग में आ जाता है, जिसके वजह से क्या होता है, वह आपस में चिपक जाता है, ठीक है। तो क्वेश्चन एग्जामिनेशन में पूछा जाता है, याद रखिएगा, क्या पूछा जाएगा कि छुई मुई की पत्ती को जब हम छूते हैं तो वह क्या होता है, छुई मुई की पत्ती को जब छूते हैं तो वह आपस में चिपक क्यों जाता है। तो याद रखिएगा, जब भी हम छुई मुई की पत्ती को छूते हैं तो उनमें उपस्थित जल का त्वरित गति होता है, ठीक है, जल जो होता है वह त्वरित गति करता है, जिसके वजह से क्या होता है, वह आपस में चिपक जाता है। तो ये भी एक आपको चेंजिंग देखने को मिलता होगा कि जब हम बाहरी स्पर्श करते हैं तो भी क्या होता है, इनमें कुछ अनुक्रिया होती है जिसके वजह से वह चिपक जाता है। एक और आपने चेंजिंग देखा होगा कि कोई पौधा जब हम लगाते हैं तो वह काफ़ी छोटा होता है, लेकिन दिनों दिन क्या होता है, जैसे जैसे दिन बीतता है वह पौधे का आकार बढ़ता जाता है। तो वहाँ पर भी क्या होता है, चेंजिंग होता है, वहाँ पर भी हमको चेंजिंग देखने को मिल रहा है। तो देखिए, जब हम छुई मुई की पत्ती को छुए तो चिपक गया वो, और पौधे की लंबाई में जो वृद्धि हुआ वो दोनों अलग अलग है, ठीक है। क्या है, दोनों अलग अलग चीज़ें हैं, याद रखिएगा। लंबाई में वृद्धि होना और स्पर्श अनुक्रिया के बाद गति करना, वो दोनों अलग अलग चीज़ें हैं। चलिए अब हम लोग देख लेते हैं आगे अनुवर्तनी गति क्या होता है, यानी ट्रॉपिक मूवमेंट क्या होता है। होता क्या है कि जैसे मैंने अभी कहा था कि छुई मुई के पत्ती को जब हम छूते हैं तो वह क्या होता है, चिपक जाता है। अब ज़रूरी नहीं है कि हम किसी चीज़ को छुएं तभी उसमें गति पाई जाए। जैसे हम बात कर लेते हैं पौधे की फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया होती है या नहीं, फोटोसिंथेसिस को छोड़ते हैं। जब हम कभी किसी पौधे को लगाते हैं तो अक्सर हमने देखा है कि जो पौधा की जो लंबाई होती है वो बढ़ती है, यानी पौधा जो बढ़ता है वह किसकी दिशा की ओर बढ़ता है, तो जिस साइड से प्रकाश आ रही होती है उसकी दिशा में वह क्या करता है, वृद्धि करता है। तो ये जो वृद्धि करता है प्रकाश की वजह से, ठीक है, तो जो प्रकाश की वजह से वृद्धि करता है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, प्रकाश अनुवर्तनी गति। लेकिन सबसे पहले आती है कि अनुवर्तनी गति क्या होता है। तो अनुवर्तनी गति का मतलब होता है कि बाह्य उद्दीपनों को ग्रहण कर, ठीक है, बाह्य उद्दीपनों को ग्रहण कर उनके अनुसार कार्य करना ही क्या कहलाता है, अनुवर्तनी गति कहलाता है। पॉइंट समझ में आ गया होगा। अनुवर्तनी गति क्या है, तो जितने भी बाह्य उद्दीपन होते हैं, ठीक है, उनको ग्रहण करने के बाद शरीर में जो भी क्रियाएं या जो भी गतियां होती हैं उस गति को हम लोग क्या बोलते हैं, अनुवर्तनी गति या नहीं तो ट्रॉपिक मूवमेंट। ओके, अब देखिए पौधे में ये डिफरेंट चार टाइप के होते हैं। आप लोगों को 10वीं कक्षा में चार टाइप के अनुवर्तनी गति पढ़नी है। सबसे पहला है प्रकाश अनुवर्तनी गति। प्रकाश जिस तरफ से आता है उसी दिशा में क्या होता है, उसकी लंबाई बढ़ती है, तो इसको क्या बोलेंगे, प्रकाश अनुवर्तनी गति। समझ में आ गया, यानी कि प्रकाश के कारण होने वाली गति को प्रकाश अनुवर्तनी गति कहते हैं। अब नेक्स्ट है गुरुत्वानुवर्तनी गति। अब गुरुत्वानुवर्तनी गति जो होता है गुरुत्व की दिशा में होता है, गुरुत्व के वजह से, तो गुरुत्व की दिशा में जो गति होता है उसको क्या बोलते हैं, गुरुत्वानुवर्तनी गति। तो पौधे के किस भाग में ये जो है गुरुत्वानुवर्तनी गति जो है पौधे के कौन से पार्ट में पाया जाता है, तो बेसिकली आपने जड़ जो होता है जड़ में देखा जाता है गुरुत्वानुवर्तनी गति, क्योंकि जड़ को क्या करता है, जड़ जो होता है वह गुरुत्व की दिशा में क्या करता है, गति करता है। किसके वजह से, गुरुत्व के वजह से। तो गुरुत्व के वजह से गति किया, इसीलिए उसे हम क्या कहेंगे, गुरुत्वानुवर्तनी गति कहेंगे। नेक्स्ट है आपका रासायनिक अनुवर्तनी गति। अब देखिए रासायनिक अनुवर्तन, रसायन हमारे शरीर में या फिर जो भी जीव जंतु पेड़ पौधे हैं उनके शरीर में जो भी रसायन पदार्थ स्रावित होते हैं जिनसे उनकी जैविक क्रियाएं सुचारू रूप से चलती है, उन रसायनों को हम लोग हार्मोन के नाम से बुलाते हैं। ठीक है, यानी कि शरीर में जैविक क्रियाओं को सुचारू रूप से संपादित करने के लिए जो भी केमिकल सेक्रेट होता है उन सभी केमिकल को हम किस नाम से बुलाते हैं, हार्मोन के नाम से बुलाते हैं। तो पौधे में बहुत सारे ऐसी गतियां होती है जो कि हार्मोन के वजह से होती है। बहुत सारी नहीं, मैक्सिमम गतियां जो होती है वह हार्मोन के वजह से ही होती है। तो हार्मोन या रासायनिक के कारण पौधे में जो गति होती है उसको क्या बोलेंगे, रासायनिक अनुवर्तनी गति कहेंगे। नेक्स्ट है जलानुवर्तनी गति। तो याद रखिएगा जल की दिशा में होने वाली गति को जलानुवर्तनी गति कहते हैं। इसको याद कैसे रखेंगे, सिंपल सी बात है, याद रखिएगा जिसका जिसका कहेगा, जैसे मान लीजिए यहाँ पर प्रकाश अनुवर्तनी गति है, तो जिसका अनुवर्तन उसकी ओर गति, याद रहेगा, जिसका अनुवर्तन कहेगा उसकी ओर गति करेगा। जैसे प्रकाश अनुवर्तनी गति, प्रकाश की ओर गति, ठीक है, यानी प्रकाश की ओर गति कर रहा है तो प्रकाश अनुवर्तनी गति। गुरुत्वानुवर्तनी गति मतलब गुरुत्व की ओर यदि गति कर रहा है तो गुरुत्वानुवर्तनी, ठीक है। और अगर रासायनिक कहेगा तो रसायन के कारण होने वाले गति को रासायनिक अनुवर्तनी गति कहेंगे। तो ये सब कुछ पॉइंट्स था जो इम्पोर्टेंट है, आपको ये सारा चीज़ याद रखना। एग्जाम में अनुवर्तनी गति मैक्सिमम पूछा जाता है और ये जो छुई मुई वाली जो है ये क्वेश्चन मैक्सिमम पूछा जाता है। तो ये पॉइंट को आप लोग नोट कर लीजिएगा नोटबुक में और अच्छे से देख लीजिएगा। उम्मीद करते हैं कि सारा पॉइंट समझ में आ गया होगा। अगले क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे कि जो नियंत्रण और समन्वय होता है जनरली पौधों में वो कैसे होता है, जो बड़े पौधे होते हैं, और जंतु जो होते हैं उनमें कैसे होता है। तो मैंने जब वीडियो स्टार्ट किया था उसी समय मैंने कहा था कि जंतु में दो प्रकार के नियंत्रण और समन्वय पाए जाते हैं। तो दो प्रकार के कौन कौन से हो गए, एक तो हार्मोनल होते हैं और एक नर्व सेल के माध्यम से होता है, ठीक है। इसमें क्या होगा, तंत्रिका कोशिका के माध्यम से यानी कि तंत्रिकीय नियंत्रण होगा और रासायनिक नियंत्रण होगा यानी कि हार्मोन के कारण होगा, ठीक है। लेकिन जो पौधा होता है उसमें तंत्रिका उत्तक या तंत्रिका कोशिका नहीं पाया जाता है। तो पौधे में किसके माध्यम से होगा, तो पौधे में रसायन के माध्यम से ही क्या होता है, इसमें नियंत्रण और समन्वय पाया जाता है। दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे पादप हार्मोन के बारे में। इससे पहले मैंने आप लोगों को control and coordination चैप्टर का पहला पार्ट कराया था, जिसमें मैंने बताया था कि control and coordination क्या है, यानी नियंत्रण और समन्वय क्या है, ठीक है। और पादप में जो अनुवर्तनी गति होती है, या चाहे आप प्रकाश अनुवर्तनी गति की बात कर लें या फिर आप जलानुवर्तनी गति की बात कर लें, ठीक है, तो वो सारा चीज़ हमने करा रखा है, ठीक है। आज के क्लास में हम लोग जनरली डिस्कस करेंगे पादप हार्मोन के बारे में, या कह लें कि पादप में जो control एंड कोऑर्डिनेशन होता है वो कैसे होता है। तो देखिए पिछले क्लास में मैंने आप लोगों को एक चीज़ बताया था कि जो control एंड कोऑर्डिनेशन होता है, ठीक है, उसके लिए दो चीज़ जिम्मेदार है। एक तो आपका जिम्मेदार है तंत्रिका कोशिका, यदि आपने पिछला क्लास किया होगा तो आप लोगों को भली भांति याद होगा, ठीक है। एक जिम्मेदार होता है आपका तंत्रिका कोशिका और दूसरा क्या जिम्मेदार होता है, हार्मोन, ठीक है। ये दो ऐसे कंपोनेंट हैं हमारे शरीर का जिसके वजह से हम अपने शरीर जो है और शरीर में जितने भी ऑर्गन्स हैं उनके बीच में control एंड कोऑर्डिनेशन जो होता है वह स्थापित कर पाते हैं, नियंत्रण और समन्वय जो होता है वो स्थापित कर पाते हैं।
लेकिन बात आती है कि क्या सभी जीवों में इन्हीं दोनों के सहायता से होता है, तो इसका जवाब होगा नहीं। देखिए जनरली क्या होता है कि जितने भी जंतु हैं, ठीक है, जंतु में आपका नर्व सेल भी पाए जाते हैं और हार्मोन्स भी पाए जाते हैं, ठीक है। तो जंतु में किस प्रकार का नियंत्रण और समन्वय होता है, तो जंतु में तंत्रिका कोशिका के माध्यम से भी होगा और हार्मोन के माध्यम से भी होगा। इसीलिए जंतु में क्या कहेंगे, तंत्रिकीय नियंत्रण एवं समन्वय पाया जाएगा। और क्या पाया जाएगा, हार्मोन को आप रासायनिक नियंत्रण और समन्वय कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं, रासायनिक नियंत्रण एवं समन्वय, ठीक है। चूँकि हमारे शरीर में जितने भी उपापचयी क्रियाएँ होती है, ठीक है, और उनके संपादन के लिए जिस भी रसायन का स्राव होता है ग्रंथियों से, उन सभी रसायनों को हम लोग हार्मोन के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो तंत्रिका कोशिका के द्वारा हुआ तो तंत्रिकीय नियंत्रण एवं समन्वय, और हार्मोन के द्वारा हुआ तो रासायनिक नियंत्रण और समन्वय। चूँकि तंत्रिका कोशिका और हार्मोन्स जंतु में अवेलेबल होते हैं तो उसमें दोनों प्रकार के नियंत्रण और समन्वय होंगे। लेकिन प्लांट में क्या होता है कि नर्व सेल नहीं होता है, उसमें क्या होता है, उसमें सिर्फ और सिर्फ पाया जाता है रासायनिक। तो देखिए यहाँ पर क्या है, जितने भी एनिमल होते हैं, एनिमल में आपका दोनों चीज़ पाया जाएगा, नर्व सेल और हार्मोन्स, ठीक है। तो उसमें दोनों प्रकार के नियंत्रण और समन्वय होंगे, एक तो तंत्रिकीय नियंत्रण समन्वय और हार्मोन का या कह लें रासायनिक नियंत्रण और समन्वय। लेकिन प्लांट में आपका नर्व सेल नहीं होगा, क्या होगा, सिर्फ और सिर्फ हार्मोन या कह लें कि रसायन होता है। तो उसमें सिर्फ और सिर्फ कौन सा नियंत्रण और समन्वय पाया जाएगा, रासायनिक नियंत्रण और समन्वय पाया जाएगा। तो चलिए आगे देखते हैं। तो रासायनिक नियंत्रण और समन्वय जो होता है तो उसके लिए पादप में कौन कौन से हार्मोन जिम्मेदार हैं, तो देखिए इसके लिए बेसिकली 5 हार्मोन जिम्मेदार होते हैं, जो कि मैंने यहाँ पर आप लोगों के सामने लिख रखा है, ठीक है। या ऐसे भी एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि पौधे में मुख्यतः कितने प्रकार के हार्मोन्स पाए जाते हैं, तो याद रखिएगा पौधे में मुख्यतः 5 प्रकार के हार्मोन्स पाए जाते हैं। देखिए आप लोगों के सामने है, ऑक्सिन है, जिब्रेलिन, साइटोकाइनिन, abscisic acid और ethylene. ये 5 प्रकार के जनरली जो हार्मोन है वह पादप में विभिन्न प्रकार के जो क्रियाकलाप होते हैं उन सभी के संपादन में सहायता प्रदान करता है, ठीक है। तो आज हम लोग इसी हार्मोन के बारे में डिटेल से डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला हम बात कर लें ऑक्सिन के बारे में। ऑक्सिन क्या है, तो देखिए ऑक्सिन एक पादप हार्मोन है, ठीक है, जो कहाँ, तो पौधे के शीर्ष भागों में स्रावित होता है, यानी शीर्ष भागों से स्रावित होता है। आप लोगों ने 9th class में पढ़ा होगा टिश्यूज़, उसमें आप लोगों को बताया गया होगा कि पौधे की जो लंबाई बढ़ती है उसके लिए जिम्मेदार कौन सा ऊतक है, तो आप लोगों को बताया गया होगा कि उसके लिए जिम्मेदार होता है विभज्योतक ऊतक। क्या होता है, विभज्योतक ऊतक, जिसमें भी 3 प्रकार के होते हैं और 3 में जो आपका फर्स्ट आता है शीर्षस्थ विभज्योतकी ऊतक, उसके माध्यम से क्या होता है, पौधे की लंबाई में वृद्धि होती है। तो शीर्षस्थ विभज्योतकी उत्तक कह लें या डायरेक्ट विभज्योतकी उत्तक कह लें, इनमें कौन से हार्मोन का स्राव होता है? तो इसमें होता है ऑक्सिन हार्मोन का स्राव। और इसी ऑक्सिन हार्मोन के स्राव होने के वजह से क्या होता है कि पौधे की जो शाखाएं होती है वह बनती है, जिसके कारण पौधे की लंबाई में वृद्धि होती है। तो इसका मतलब यह है कि ऑक्सिन आपका कहाँ सेक्रेट होगा? ऑक्सिन सेक्रेट होगा पौधे के शीर्ष भाग में, ठीक है। पौधा का जो शीर्ष भाग होता है जैसे कि तना, ठीक है, उन सभी में क्या होगा, ये सेक्रेट होगा। और ये क्या करता है, पौधे की जो लंबाई होती है उसमें क्या कराता है, वृद्धि कराता है, ठीक है। पौधे की लंबाई में वृद्धि कराएगा, कोशिका विभाजन में मदद करेगा, ठीक है। ये दोनों पॉइंट आप लोग कंप्लीट याद रखिएगा। अब बात कर लें कि ऑक्सिन का सबसे पहले खोज किसने किया था, तो याद रखिएगा एक डार्विन थे। 1880 ईस्वी में इन्होंने क्या किया था, ऑक्सिन का खोज किया था। देखिए डार्विन के बारे में आप लोगों को आगे भी पढ़ना है, डार्विनवाद, डार्विन का सिद्धांत, कि डार्विन ने कौन कौन से सिद्धांत दिए थे, ठीक है। तो उन सभी चीज़ों के बारे में हम लोग अगले क्लास में डिस्कस कर लेंगे जब हम लोग पढ़ेंगे एवोल्यूशन चैप्टर तब, ठीक है। अभी फ़िलहाल इतने याद रखिए कि ऑक्सिन का खोज किसने किया, डार्विन ने किया। कब किया, 1880 ईस्वी में किया। ऑक्सिन का निर्माण कहाँ होता है, तो पौधे के शीर्ष भाग में होता है। इसका काम क्या है, तो इसका काम है पौधे के कोशिका का विभाजन में सहायता करना और कोशिका के दीर्घन में यानी कि लंबाई में बढ़ाना, उसका सहायता करना, ठीक है। चलिए नंबर नेक्स्ट बात कर लेते हैं जिब्रेलिन्स। दूसरा हार्मोन क्या है, जिब्रेलिन है। ये भी क्या होता है, जो आपका शीर्षस्थ विभज्योतकी उत्तक होता है, जो पौधे का शीर्ष भाग होता है उसके ठीक पीछे ये स्रावित होने वाला हार्मोन है। और ये इसका काम है ऑक्सिन का जो काम होता है उसमें ये मदद करता है, ठीक है। यानी हम ऐसे भी कह लें कि ऑक्सिन क्या करता है, कोशिका विभाजन एवं दीर्घन में क्या करता है, मदद करता है, कराता है। और ऑक्सिन का जिब्रेलिन हेल्प करता है ताकि ऑक्सिन जो है ज़्यादा मात्रा में सेक्रेट हो और कोशिका के विभाजन और दीर्घन में सहायता करे, पौधे की लंबाई में वृद्धि करे। इसका एक और काम याद रख लीजिएगा कि ये जो है फलों के वृहत आकार या फिर बीजों के निर्माण में भी मदद करता है। आप लोगों ने जनरली सुना होगा कि अक्सर जो हम लोग अभी या हमारे यहाँ जो खेती की जाती है तो देखा होगा कि जो किसी भी चीज़ का खेती किया जाता है तो उसमें एक्सटर्नल केमिकल का यूज किया जाता है ताकि जो बड़े आकार के फल उससे प्राप्त हो सके। तो उसमें भी कौन से केमिकल का यूज़ किया जाता है, तो जिब्रेलिन का ही यूज़ किया जाता है ताकि वृहत आकार के फल या फिर फूल प्राप्त किया जा सके, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि ये दोनों पॉइंट आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। एक चीज़ और याद रख लीजिएगा कि जिब्रेलिन का जो खोज है उसने किसने किया था, कुरोसावा ने किया था। कब किया था, 1928 ईस्वी में किया था। तो ये दोनों पॉइंट इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, ठीक है। अब हम लोग बात कर लेते हैं आगे साइटोकाइनिन। साइटोकाइनिन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यह जो यह पौधे में जीर्णता को रोकने का काम करता है। अब जीर्णता क्या होता है, देखिए बेसिकली क्या होता है, अगर हम मनुष्य की बात कर लें तो 30 से 35 वर्ष की आयु के बाद बुढ़ापा आना स्टार्ट हो जाता है। यानी हमारे शरीर की जो कोशिकाएं होती है वह जो नॉर्मल वर्क करता है तो वह नॉर्मल वर्क नहीं कर पाता है 30 से 35 वर्ष की आयु के बाद, यानी कि बुढ़ापा आना स्टार्ट हो जाता है। तो पौधे में भी क्या होता है कि पौधे में यह जो साइटोकाइनिन है यह बुढ़ापा को रोकता है। तो बुढ़ापा को भाई रोकेगा कैसे? तो देखिए ये जो है साइटोकाइनिन पादप में एक प्रकार का आपने पढ़ा होगा, किसके बारे में, लवक के बारे में, प्लास्टिड के बारे में पढ़ा होगा, जिसमें आपका हरित लवक था। तो हरित लवक के निर्माण में जो क्या करता है, साइटोकाइनिन हेल्प करता है। ये जो साइटोकाइनिन है यह हरित लवक के निर्माण में हेल्प करता है, ठीक है, जिसके वजह से क्या होता है कि पौधे में जीर्णता नहीं आती है जल्दी, या कह लें कि पौधे में जीर्णता को रोकने वाला हार्मोन कौन है, साइटोकाइनिन है। और इसका खोज किसने किया था, मिलर ने किया था। कब किया था, तो 1955 ईस्वी में किया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं abscisic acid. Abscisic acid को ABA भी कहा जाता है। Abscisic एसिड को क्या कहा जाता है, ABA भी कहा जाता है, यह भी याद रखिएगा। अब देखिए अभी तक हम लोगों ने क्या पढ़ा था कि ऑक्सिन जो है यह पौधे की लंबाई में वृद्धि कराएगा, ठीक है, कोशिका विभाजन कराएगा। जिब्रेलिन क्या है, ऑक्सिन का मदद करेगा विभाजन में या कोशिका के विभाजन में या कोशिका के दीर्घन में। साइटोकाइनिन क्या करेगा कि हरित लवक के निर्माण में मदद करेगा ताकि जीर्णता ना आए। लेकिन आपका जो abscisic एसिड है, ABA है, इसमें विलेन का काम करता है, ठीक है। विलेन कहने का मतलब क्या होता है कि ये जो है पौधे के विकास जो होता है उसको रोकता है, पौधे के विकास को क्या करता है, रोकता है। या डायरेक्ट हम ऐसे कह लें कि इसमें पौधे में जो हार्मोन्स पाए जाते हैं जो कि पौधे के शरीर का डेवलपमेंट कराता है, तो उसके प्रभाव को क्या कर देता है, उलट देता है, यानी उसके प्रभाव को ये कम कर देता है। कौन, तो abscisic एसिड। तो ये एक विलेन का काम करता है पौधे के शरीर में, जिसके वजह से क्या होता है कि पौधे में जल्दी जीर्णता आने लगता है, ठीक है। लेकिन जीर्णता को रोकने के लिए साइटोकाइनिन होता है, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि ये पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा। अब इस सभी हार्मोन में सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट जो है, जो एग्ज़ाम में मैक्सिमम टाइम पूछा जाता है, वो है आपका एथिलीन हार्मोन। कौन सा? एथिलीन। देखिए हार्मोन्स जो जनरली होते हैं, केमिकल्स जो जनरली होते हैं, वो लिक्विड फॉर्म में होते हैं। कौन से फॉर्म में होते हैं? लिक्विड फॉर्म में होते हैं। तो हमने अभी जो देखा ये चार hormone, auxin, gibberellin, cytokinin, abscisic acid, ठीक है, ये सारे आपका लिक्विड फॉर्म में थे। लेकिन आपका जो एथिलीन है ये आपका गैसीय फॉर्म में होता है, ठीक है। कौन सी अवस्था में होता है? गैसीय अवस्था में होता है आपका, ठीक है। तो ये एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है कि कौन सा ऐसा पादप हार्मोन है जो कि गैसीय अवस्था में पाया जाता है। तो याद रखिएगा एथिलीन एकमात्र ऐसा हार्मोन है जो कि गैस की अवस्था में पाया जाता है, ठीक है। और यह जो है इसका काम क्या है, तो इसका काम है फल को पकाना, ठीक है। जनरली जो पौधे में फल लगते हैं कुछ समय के बाद वह पक जाता है, खाने योग्य हो जाता है। तो जो फल जो पकता है तो उसके लिए कौन सा हार्मोन जिम्मेदार है? तो उसके लिए जिम्मेदार है आपका एथिलीन, ठीक है। और हम लोग जो कृत्रिम रूप से जिस केमिकल का यूज करते हैं, जिसको हम लोग बोलचाल की भाषा में कार्बेट बोलते हैं, वह दरअसल क्या होता है? एसिटिलीन होता है। क्या होता है वह? एसिटिलीन होता है। तो एसिटिलीन का यूज करके भी हम लोग क्या करते हैं? फलों को पकाते हैं। लेकिन पौधा में जो कृत्रिम रूप से स्रावित होने वाला हार्मोन है वह एथिलीन है, और इसी के वजह से क्या होता है कि पौधे में फल पकता है। तो उम्मीद करते हैं कि ये पांचों हार्मोन के बारे में आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। एक बार हम लोग रिकॉल कर लेते हैं। देखिए, सबसे पहले हम बात कर लें कि पादप में कितने प्रकार के हार्मोन पाए जाते हैं। तो पादप में 5 प्रकार के हार्मोन पाए जाते हैं, auxin, gibberellin, cytokinin, abscisic acid और एथिलीन, ठीक है। अब देखिए, ऑक्सिन का काम क्या है? पौधे की लंबाई में वृद्धि कराना, कोशिका विभाजन कराना, ठीक है। जिब्रेलिन का काम क्या है? ऑक्सिन का मदद करना, किसमें? कोशिका के विभाजन में और कोशिका के वृद्धि में या पौधे की लंबाई में वृद्धि कराने में। साइटोकाइनिन का काम क्या है? साइटोकाइनिन क्या करता है? पौधे में बुढ़ापा को आने से रोकता है, जीर्णता को रोकता है, ठीक है। उसके बाद abscisic एसिड की बात करें तो abscisic एसिड क्या करता है? ऑक्सिन, जिब्रेलिन और साइटोकाइनिन के प्रभाव को क्या कर देता है? उलट देता है, यानी कि इसका जो प्रभाव होता है इसके प्रभाव को कम करने का काम करता है। अक्सर आप लोगों ने देखा होगा कभी कभार जो खेतों में खरपतवार होते हैं उसको जलाने के लिए जो केमिकल का यूज किया जाता है उसमें abscisic एसिड का यूज किया जाता है ताकि खरपतवार नष्ट हो सके, ठीक है। उसके बाद एथिलीन की अगर हम बात कर लें तो एथिलीन एकमात्र ऐसा हार्मोन है जो गैसीय अवस्था में पाया जाता है और यह फल को पकाने में मदद करता है। तो ये रहा आप लोगों का पादप हार्मोन से रिलेटेड जितने भी चीज़ें थे वो सारा हमने कंप्लीट करा दिया। उम्मीद करते हैं कि ये सारा चीज़ आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अगले क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे क्या, अगले क्लास में हम ये देखिए पादप हार्मोन आप लोगों का कंप्लीट है। अब हम लोगों को आता है कि ह्यूमन में किस तरीके से control and coordination होता है, नियंत्रण और समन्वय होता है। तो मैंने जब स्टार्ट किया था वीडियो उसी समय मैंने कहा था कि जो जंतु या मानव की बात कर लें तो उसमें तंत्रिकीय और रासायनिक दोनों नियंत्रण और समन्वय पाया जाता है। तो सबसे पहले हम लोग पढ़ लेंगे तंत्रिकीय नियंत्रण, उसके बाद हम लोग पढ़ लेंगे रासायनिक नियंत्रण। हम लोग जनरली डिस्कस करेंगे कि मनुष्य में जो नियंत्रण और समन्वय होता है वो कैसे होता है। देखिए, इससे पहले हम लोगों ने डिस्कस किया था पादप में किस तरीके से नियंत्रण और समन्वय पाया जाता है, ठीक है। उसमें मैंने पादप हार्मोन से रिलेटेड या फिर उससे रिलेटेड जितनी भी चीज़ें थी वो सारा चीज़ हम लोगों ने कंप्लीट कर रखा है। आपने यदि उस वीडियो को नहीं देखा है तो देख लीजिए, इम्पोर्टेंट है, उससे बहुत सारे क्वेश्चंस आपके एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं, ठीक है। देखिए, आपने यदि पिछला क्लास देखा होगा तो मैंने उस क्लास में बताया था कि नियंत्रण और समन्वय जो होता है उसके लिए दो चीज़ जिम्मेदार होता है। एक तो आपका होता है तंत्रिका कोशिका, ठीक है, तंत्रिका कोशिका। और दूसरा क्या होता है? रसायन, जिसको हम लोग हार्मोन के नाम से जानते हैं। ठीक है, ये दो चीज़ ऐसे हैं जो हमारे शरीर में जितने भी नियंत्रण और समन्वय होता है, ठीक है, उन सभी के लिए जिम्मेदार है। तो पादप के बारे में हम लोग डिस्कस कर चुके थे। हम लोग आज बात करेंगे मनुष्य यानी कि जंतु में किस तरीके से होता है। अब देखिए, मनुष्य में तंत्रिका तंत्र भी पाया जाता है, या कह लें तंत्रिका कोशिका भी पाया जाता है, इसीलिए इसमें तंत्रिकीय नियंत्रण और समन्वय भी पाया जाता है। ठीक है, इसमें रसायन भी पाया जाता है, इसलिए इसमें रासायनिक नियंत्रण और समन्वय भी पाया जाता है। तो एग्जाम में आपसे पूछे जाएंगे कि जंतु में किस प्रकार का नियंत्रण और समन्वय पाया जाता है, तो याद रखिएगा जंतुओं में या तो तंत्रिकीय नियंत्रण समन्वय और रासायनिक नियंत्रण एवं समन्वय दोनों होंगे। लेकिन पादप की जब बात करेगा तो पादप में सिर्फ और सिर्फ रासायनिक नियंत्रण और समन्वय पाया जाता है। क्यों? क्योंकि इसमें तंत्रिका कोशिका नहीं होता है। ठीक है, समझ में आ गया होगा, याद रखिएगा। अब देखिए, अब आगे जो बात कर लेते हैं तंत्रिका कोशिका। अब हम लोग आते हैं, सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है आपका तंत्रिका तंत्र। ठीक है, हमारे शरीर में जो तंत्रिका तंत्र है उसके बारे में। तंत्रिका तंत्र जो होता है जनरली तीन चीज़ों का सम्मिलित रूप है। ठीक है, कौन कौन सा? तो सबसे पहला तो आपका आएगा तंत्रिका कोशिका, जो इसका सबसे छोटा यूनिट है। ठीक है, तंत्रिका कोशिका इसका सबसे छोटा यूनिट है तंत्रिका तंत्र का। ओके, चलिए अब आगे हम बात कर लेते हैं, सबसे छोटा यूनिट कौन सा? तंत्रिका कोशिका। दूसरा आपका आता है मेरुरज्जु। ठीक है, एंड नंबर थर्ड क्या आता है? मस्तिष्क। जनरली जो तंत्रिका तंत्र का जो पार्ट कह लें, ठीक है, वो कौन कौन से हैं? तंत्रिका कोशिका, मेरुरज्जु और मस्तिष्क। यानी इन्हीं तीनों के मिलने से तंत्रिका तंत्र बनता है, या इन्हीं तीनों के सम्मिलित रूप को हम लोग क्या कहते हैं? तंत्रिका तंत्र कहते हैं। ठीक है, अब ध्यान से सुनिएगा, इसमें क्या होता है, तंत्रिका कोशिका जो होता है ये हमारे शरीर के सभी पार्ट में होता है। हम बात कर लें सबसे पहला तंत्रिका कोशिका का। आज के क्लास हम लोग सिर्फ तंत्रिका कोशिका ही डिस्कस करेंगे। ठीक है, क्योंकि सभी चीज़ों को पढ़ना है तो डिटेल में पढ़ना पड़ेगा ना, अच्छे से पढ़ेंगे तब तो सारा चीज़ समझ में आएगा। तो हम आज के क्लास में तंत्रिका कोशिका के बारे में डिस्कस कर लेते हैं, बाकी जो बचते हैं अगले क्लास में डिस्कस कर लेंगे। सबसे पहले अगर हम तंत्रिका कोशिका की बात कर लें तो यह सबसे छोटी इकाई है किसका? तंत्रिका तंत्र का। ठीक है, तंत्रिका तंत्र की छोटी इकाई कौन सी हो गई आपका? तंत्रिका कोशिका। ठीक है, और ये जो तंत्रिका कोशिका है हमारे शरीर की सबसे लंबी कोशिका, याद रखिएगा तंत्रिका तंत्र की सबसे छोटी इकाई तंत्रिका कोशिका। लेकिन ये जो तंत्रिका कोशिका है हमारे शरीर का सबसे लंबा भाग है। देखिए यहाँ पर बहुत सारा कन्फ्यूज़न क्या आता है, एक तो लंबा में आता है और एक सबसे बड़ा वाले टर्म में कन्फ्यूज़न आता है। तो सबसे लंबा पार्ट की बात कर लें तो आपका जो सबसे लंबा पार्ट होता है वो आपका आता है नर्व सेल, तंत्रिका कोशिका, ठीक है। लेकिन जब बात करेगा आपका कि हमारे शरीर की सबसे बड़ी कोशिका कौन है, तो जब बड़ी कोशिका की बात आएगी तो ये हो जाएगा आपका अंडाशय की कोशिका, ठीक है। तो ये कन्फ्यूज़न करने वाले क्वेश्चन होते हैं, ये अक्सर एग्जामिनेशन में इस टाइप के क्वेश्चन मिल जाया करते हैं आपको कंफ्यूज करने के लिए। तो ये दोनों पॉइंट याद रखिएगा। अगर आपसे पूछ ले मानव शरीर की सबसे लंबी कोशिका कौन है, लंबी जब कहेगा तब हम जवाब देंगे तंत्रिका कोशिका, और यदि सबसे बड़ा बात करेगा तब क्या हो जाएगा, अंडाशय की कोशिका। और अंडाशय किस में पाया जाता है, तो अंडाशय जो है यह फीमेल का रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है, ये आप लोग इससे भली भांति परिचित होंगे। अंडाशय क्या है, फीमेल का रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है, ठीक है। तो दोनों पॉइंट आप लोग याद रखिएगा। चलिए अब हम लोग तंत्रिका कोशिका के स्ट्रक्चर की बात कर लें, ठीक है। तो हम आपके सामने ये स्ट्रक्चर लेके आ रहे हैं। चलिए देखिएगा, तंत्रिका कोशिका में क्या होता है, एक तारे के जैसी संरचना होती है। अगर हम तारा के जैसा स्ट्रक्चर कुछ बनाएं तो कुछ इस टाइप का हमको स्ट्रक्चर नज़र आएगा, ठीक है। और इसी तंत्रिका कोशिका में एक जो नली होती है वह काफ़ी लंबी होती है। हम सबका नामकरण भी बताएंगे कि सबका नामकरण कैसे किया जाता है। फिलहाल हम अभी स्ट्रक्चर बना लेते हैं, ओके। देखिए ये हमारे शरीर का एक तंत्रिका कोशिका है, इसके जैसे हमारे शरीर में बहुत सारी कोशिकाएं हैं, ठीक है। और तंत्रिका कोशिका का मेन वर्क क्या होता है, इसका मेन वर्क होता है हमारे शरीर में जितने भी सूचनाएं आती है उन सभी का मस्तिष्क तक ले जाना और मस्तिष्क से जो ग्राही अंग होते हैं वहाँ तक पहुँचाना, ठीक है। तो ये हो गया तंत्रिका कोशिका का एक स्ट्रक्चर। अगर हम बात कर ले तंत्रिका कोशिका में स्ट्रक्चर की, तो तंत्रिका कोशिका में ये आपका एक तारे के जैसे संरचना है। इस संरचना को किस नाम से जानते हैं, तो इस संरचना को बोलते हैं साइटॉन। नाम याद रखिएगा, एग्जाम में पूछे जाएंगे कि तंत्रिका कोशिका में तारे के जैसी जो संरचना होती है उसे क्या कहते हैं, साइटॉन कहते हैं। अब देखिए ये जो साइटॉन है, इसी साइटॉन में ये बहुत सारे प्रवर्ध निकले होते हैं, ठीक है। साइटॉन से क्या होते हैं, बहुत सारे प्रवर्ध निकले होते हैं। इस प्रवर्ध को क्या बोलते हैं, तो इस प्रवर्ध को अगर हम एक की बात करें, एक की बात कर लें तो इसको बोलेंगे डेंड्रन। क्या बोलेंगे, डेंड्रन। लेकिन यहाँ पर अगर इस सभी को अगर सम्मिलित कर लें तब ये सब क्या कहलाएगा, डेंड्राइट्स कहलाएगा। क्या कहलाएगा, डेंड्राइट्स कहलाएगा।
ओके, अब देखिए इन्हीं डेंड्राइट्सों में अगर हम इसी डेंड्राइट्स में बात करें तो यहाँ पर भी डेंड्राइट्स होता है, लेकिन इन सभी डेंड्राइट्स की अपेक्षा ये जो है यह काफ़ी लंबा हो गया। अब चूंकि ये ज़्यादा लंबा मोटा तगड़ा हो गया, तो आपने अक्सर देखा होगा अगर किसी कोई अगर ज़्यादा लंबा मोटा तगड़ा होता है तो थोड़ा सा एक्शन दिखाना स्टार्ट करता है ना। तो इसी के लिए हम इसका इस तरीके से भी नाम याद रख सकते हैं कि ये जो डेंड्राइट्स था, इन्हीं डेंड्राइट्स में एक डेंड्राइट्स काफ़ी लंबा हो गया, मोटा हो गया, इसीलिए इसका नामकरण क्या कर दिया गया, एक्सॉन। इस तरीके से याद रख सकते हैं, ठीक है। क्या नाम याद रखेंगे, एक्सॉन, ठीक है। अब ये आगे चल करके क्या होता है कि अनेक शाखाओं में विभाजित होता है और दूसरे नर्व सेल से क्या होता है, दूसरा तंत्रिका कोशिका से कनेक्ट होता है। मान लीजिए कि यहाँ पर कोई तंत्रिका कोशिका कुछ इस तरीके से अगर होता, ठीक है, कुछ इस तरीके से होता, ठीक है, तो क्या होता है, इसका जो ये डेंड्राइट्स है इसके साथ इस तरीके से कनेक्ट हो जाता। तो बात आई समझ में। हम लोग क्या बता रहे थे अभी कि एक तंत्रिका कोशिका जो होती है उसमें एक तारे के जैसी संरचना होती है, उस संरचना को क्या बोलते हैं, साइटॉन बोलते हैं। इस साइटॉन से अनेक प्रवर्ध निकले होते हैं जिन्हें डेंड्राइट्स के नाम से जानते हैं। इन्हीं डेंड्राइट्स में एक काफ़ी लंबा होता है जिसे एक्सॉन कहते हैं, ठीक है। अब तंत्रिका कोशिका के मध्य भाग में एक गोल गाढ़ा संरचना आपको नजर आ रहा होगा, इसे हम किस नाम से जानते हैं, इसे बोलते हैं केंद्रक यानी कि न्यूक्लियस। तो ये तो बात हो गई तंत्रिका कोशिका के स्ट्रक्चर का, ठीक है, कि संरचना कैसा होता है। तो संरचना पूछेगा, पिक भी कभी कभार एग्जाम में पूछ लेता है आपका, अगर बोर्ड का एग्जाम रहता है तो उसमें पिक भी कभी कभार पूछ लेता है कि तंत्रिका कोशिका का चित्र बनाए, ठीक है, नामांकित चित्र बनाए। तो इस तरीके से आप इसका पिक बना सकते हैं। नामकरण भी आप लोगों को समझ में आ गया होगा। इसमें कुछ और स्ट्रक्चर होते हैं, माइलिन सीथ वगैरह होते हैं, ठीक है, तो हम उसको भी यहाँ पर दिखा देते हैं। चलिए अब देखिए तंत्रिका कोशिका जो है वो काम कैसे करता है। तो देखिए हमारे शरीर के सभी पार्ट में तंत्रिका कोशिका है, सभी भाग में तंत्रिका कोशिका है। अब मान लीजिए कि किसी भी प्रकार का स्पर्श हुआ, किसी प्रकार की संवेदना हमारे शरीर में आई, जैसे सपोज कीजिए हम खड़े हैं, ठीक है, पीछे से आकर के कोई टच किया, तो हमें कैसे पता चला कि पीछे से कोई टच किया, कैसे पता चलता है? तो ये जो तंत्रिका कोशिका है ये क्या करता है, अगर कोई बंदा टच कर रहा है तो उसके स्पर्श को क्या कर लेता है, ये जो तंत्रिका कोशिका का डेंड्राइट्स जो है, डेंड्रन जो है, उस अनुक्रिया को क्या कर लेता है, एक्सेप्ट करता है। ठीक है, यानी कह लें कि बाहरी संवेदनाओं को ग्रहण कौन करता है, डेंड्राइट्स ग्रहण करेगा। ठीक है, अब डेंड्राइट्स जो है, डेंड्राइट्स जैसे ही ग्रहण करेगा तो संवेदना कहाँ आएगा, डेंड्राइट्स संवेदना को देगा एक्सोन में। जैसे ही ये एक्सोन में आएगा तो ये जो सूचना है ये किस में बदल जाएगा, विद्युत आवेग में बदल जाएगा। किस में बदल जाएगा, विद्युत आवेग में। अब चूंकि जब यह विद्युत आवेग में बदल गया तो यह फास्ट वर्क करेगा। ठीक है, तो यहाँ से डेंड्राइट्स क्या किया, बाहरी संवेदनाओं को ग्रहण किया, दिया साइटोन को। साइटोन में ये जो आवेग था, यह जो सूचना था, यह किसमें बदल गया, विद्युत आवेग में। और फिर ये आगे एक्सोन में आया और एक्सोन से होते हुए यहाँ पर सूत्र युग्मन गांठ के द्वारा दूसरे तंत्रिका कोशिका के डेंड्राइट से कनेक्ट हुआ। फिर ये आगे इसी तरीके से देगा और इसी तरीके से क्या होगा, ये आगे दूसरे तंत्रिका कोशिका को देगा और एटलीस्ट ये सूचना कहाँ तक पहुँच जाएगा, मस्तिष्क तक पहुँचेगा। मस्तिष्क तक किसके सहायता से, तो तंत्रिका कोशिका मेरुरज्जु होते हुए मस्तिष्क तक जाएगा। अब मस्तिष्क उस चीज़ पर सोचेगा कि हाँ ये जो सूचना आया है इसका क्या आउटपुट दिया जाए। तो जैसा ही मस्तिष्क आदेश देगा, फिर से वहाँ से जो सूचना होगा डेंड्राइट्स लेगा और फिर आगे की ओर जहाँ पर भी देना है, जैसे मान लीजिए पीछे से कोई टच किया हमको, सपोज कीजिए, तो टच किया तो हमको पीछे घूम के देखना होगा, है कि नहीं। तो जो टच किया तो डेंड्राइट्स सूचना लिया और इसको भेजा मस्तिष्क तक। मस्तिष्क इस पर सोचेगा कि हाँ पीछे से कोई टच किया है, क्या करना चाहिए। तो आदेश दिया अगर पीछे की ओर घूमना, तो क्या होगा, हमारा गर्दन के ऊपर वाला जो पार्ट होता है पीछे घूम करके ऐसे देखेगा। तो सूचना किसको दिया, गर्दन के ऊपर वाले पार्ट को सूचना दिया गया मस्तिष्क के द्वारा। तो ये जो सूचना लाएगा फिर से कौन लाएगा, तंत्रिका कोशिका ही लाएगा। और जहाँ पर लाएगा यानी कि जिस रिसेप्टर अंग तक लाएगा, ठीक है, प्रेरक अंग तक लाएगा, वह प्रेरक अंग क्या करेगा, आगे की ओर कार्य करेगा। ठीक है, तो पीछे की ओर मूव करके देखते हैं। तो इस तरीके से हमारा जो है तंत्रिका कोशिका काम करता है। चलिए एक बार हम लोग रो वे में फिर से रिकॉल कर लेते हैं। तंत्रिका कोशिका क्या है? तंत्रिका कोशिका हमारे शरीर की सबसे लंबी कोशिका है। तंत्रिका कोशिका तंत्रिका तंत्र का सबसे छोटा इकाई, लेकिन हमारे शरीर की सबसे लंबी कोशिका। ठीक है, और जब बड़ा कहेगा तो अंडाशय याद रखेंगे। अब तंत्रिका कोशिका का काम क्या है? तंत्रिका कोशिका हमारे शरीर में विभिन्न प्रकार के सूचनाओं को शरीर के एक भाग से दूसरे भाग तक ले जाता है। तंत्रिका कोशिका की संरचना की बात कर लें तो तंत्रिका कोशिका में एक तारे के जैसी संरचना होती है जिसे क्या कहते हैं, साइटोन कहते हैं। साइटोन में अनेक प्रवर्ध निकले होते हैं और इन प्रवर्धों को क्या कहते हैं, डेंड्राइट्स कहते हैं। इन्हीं डेंड्राइट्स में एक काफ़ी लंबा होता है जिसे हम एक्सॉन कहते हैं, जो आगे की ओर विभाजित होकर के दूसरे तंत्रिका कोशिका के डेंड्राइट से जुड़ करके सूत्र युग्मन गांठ बनाता है। इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं सूत्र युग्मन गांठ। सूत्र युग्मन गांठ बोलते हैं, ठीक है, सूत्र युग्मन गांठ बनाता है। अब कार्य की बात कर ले, कार्य कैसे करेगा, तो बाहरी सूचनाओं को डेंड्राइट्स ग्रहण करेगा, किसको देगा, साइटॉन को। साइटॉन में यह सूचना विद्युत आवेग में कन्वर्ट हो जाएगा, फिर यह आएगा एक्सॉन, एक्सॉन से होते हुए सूत्र युग्मन गांठ से दूसरे तंत्रिका कोशिका तक, फिर यह तीसरे तंत्रिका कोशिका, और इस तरीके से मस्तिष्क तक जाएगा, मस्तिष्क अनुक्रिया करेगा और प्रेरक अंग तक फिर से उस सूचना को पहुंचा देगा और फिर उस पर हमारा शरीर काम करेगा। तो ये सारा टोटल वर्क होता है। इससे रिलेटेड एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि जब दो तंत्रिका, जैसे एक तंत्रिका ये, एक तंत्रिका ये, दो तंत्रिका के मध्य जो खाली स्थान बचता है, ठीक है, ये जो गैप बच रहा है, इसे क्या बोलते हैं, तो इसको बोलते हैं सीनेप्स। क्या बोलते हैं, सीनेप्स बोलते हैं या फिर सिनेप्टिक दरार कहते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि नर्व सेल के बारे में आप लोगों को टोटल चीज़ कंप्लीट हो गया होगा, ठीक है। तो ग्रंथि से संबंधित जितने भी पॉइंट्स होंगे वो सारा हम लोग आज डिस्कस करेंगे, ठीक है। ये क्लास उन सभी स्टूडेंट्स के लिए इंपॉर्टेंट है जो या तो बोर्ड का एग्जाम देंगे या फिर किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की भी तैयारी करते हैं, तो उनको भी इस ग्रंथि से रिलेटेड यानी इस टॉपिक से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं एग्जामिनेशन में, ठीक है। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं ग्रंथियाँ, ग्रंथियाँ आखिर है क्या, ठीक है, और ये वर्क कैसे करता है। तो देखिए, ग्रंथि हमारे शरीर में एक ऐसी पोटली है जिससे कि केमिकल सेक्रेट होता है, यानी कि रसायन सेक्रेट होता है, रसायन, ठीक है। अब बात आती है रसायन, तो ये रसायन का काम क्या होता है हमारे शरीर में, तो हमारा जो शरीर है नियंत्रण एवं समन्वय के लिए इसको रसायन का बेहद ज़रूरत होता है। जैसा कि मैंने जब चैप्टर स्टार्ट किया था तो आप लोगों को बताया था कि नियंत्रण और समन्वय के लिए दो चीज़ों की ज़रूरत होती है, एक तो केमिकल का और एक इसका नर्व सेल का। तो केमिकल जो होता है वह ग्रंथियों से सेक्रेट होता है और नर्व सेल जो होता है वह हमारे शरीर में पाया जाता है। ये दो तरीके के जो कंपोनेंट हैं, इसी दोनों कंपोनेंट के सहायता से क्या होता है, हमारे शरीर में नियंत्रण और समन्वय की क्रिया होती है, ठीक है। तो तंत्रिका तंत्र मैंने ऑलरेडी पहले करा रखा है, आज हम लोग डिस्कस करेंगे ग्लैंड्स के बारे में, ठीक है। तो देखिए, हमारे शरीर में जो ग्लैंड्स होते हैं वह दो तरीके के होते हैं। मान लीजिए एक ये ग्लैंड्स है, एक ये ग्लैंड्स है, ठीक है। तो एक ऐसा ग्लैंड्स होता है जिसमें क्या होता है कि केमिकल अंदर की ओर सेक्रेट होता है, और एक ऐसा ग्लैंड होगा जिसमें केमिकल बाहर की ओर सेक्रेट होता है, ठीक है। यदि केमिकल अंदर की ओर सेक्रेट होता है तब हम उसको बोलते हैं हार्मोन, ठीक है। और यदि बाहर की ओर सेक्रेट होता है तब क्या बोलते हैं, एंजाइम्स बोलते हैं उसको, ठीक है। और इस तरीके से अंदर और बाहर सेक्रेट होने की स्थिति में हम लोग इसका नामकरण भी उसी हिसाब से करते हैं। अगर मान लीजिए कि केमिकल अंदर सेक्रेट हो रहा है तब हम उसको क्या बोलते हैं, इंडोक्राइन ग्लैंड्स या फिर अंतःस्रावी ग्रंथि। क्या बोलते हैं, अंतःस्रावी ग्रंथि बोलते हैं, ठीक है। अगर केमिकल का सेक्रेशन अंदर हो रहा हो, अंदर बोले तो अंतः, ठीक है, अंतः स्राव होना, अंदर स्राव होना, यानी कि जिस ग्रंथि से केमिकल का स्राव अंदर होगा, ग्रंथि के अंदर होगा, उसे क्या कहेंगे, अंतःस्रावी ग्रंथि। और यदि बाहर हो रहा है तब हम उसे क्या कहेंगे, बाह्य स्रावी ग्रंथि, ठीक है, तो एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है कि जो हार्मोन का सेक्रेशन होता है वह किस प्रकार की ग्रंथि से होता है, तो याद रखिएगा हार्मोन का सेक्रेशन आपका हो जाता है अंतःस्रावी ग्रंथियों के माध्यम से। ठीक, चलिए तो समझ में आ गया हार्मोन का सेक्रेशन किसके माध्यम से होगा, अंतःस्रावी ग्रंथि के माध्यम से। और ये जो आपका एंजाइम का सेक्रेशन होता है वह किसके माध्यम से होता है, बाह्यस्रावी ग्रंथि से। ठीक है, लेकिन एक अंतर क्या होता है कि हार्मोन जो होता है वह हमारा नियंत्रण और समन्वय में मदद करता है, लेकिन एंजाइम नहीं करता है। तो एंजाइम का क्या काम है हमारे शरीर में, तो एंजाइम जो है यह हमारे शरीर में सिर्फ भोजन को पचाने का काम करता है, इसके अलावा इसका और कोई काम नहीं है हमारे शरीर में। ठीक है, और केमिकल जो हार्मोन आपका सेक्रेशन होता है ये क्या करता है, नियंत्रण और समन्वय में मदद करता है। तो उम्मीद करते हैं कि ये दोनों अंतःस्रावी ग्रंथि और बाह्यस्रावी ग्रंथि समझ में आ गया होगा। एक और होता है क्या कि एक और ग्लैंड होता है जिसमें क्या होता है कि केमिकल का सेक्रेशन बाहर भी होता है अंदर भी होता है। ठीक है, यानी कि या ये हार्मोन का भी सेक्रेशन कराएगा, ठीक है, और किसका, एंजाइम का भी सेक्रेशन कराएगा। तब इस प्रकार की ग्रंथि को क्या बोलते हैं, इस प्रकार की ग्रंथि को बोलते हैं मिश्रित ग्रंथि। ठीक है, तो ये सारा पॉइंट्स था, उम्मीद करते हैं कि ये समझ में आ गया होगा, इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा एग्जामिनेशन के दृष्टिकोण से। आज हम लोग सिर्फ पढ़ेंगे अंतःस्रावी ग्रंथियों के बारे में। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। चलिए अब हम लोग देखते हैं हमारा जो एंडोक्राइन ग्लैंड्स हैं उन सभी चीज़ों के बारे में। सबसे पहला है आपका पीयूष ग्रंथि यानी कि pituitary gland. ये जो पीयूष ग्रंथि है यह हमारा कहाँ पाया जाता है, मस्तिष्क में पाया जाता है। हमारा जो पश्च मस्तिष्क होता है उसमें पाया जाने वाला एक ग्रंथि है। पीयूष ग्रंथि से रिलेटेड कुछ पॉइंट्स याद रखिएगा कि यह जो है हमारे शरीर का सबसे छोटी ग्रंथि है। ठीक है, पीयूष क्या है, हमारे शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि है और कहाँ पाया जाता है, तो यह पश्च मस्तिष्क में पाया जाता है। ठीक है, ठीक है, अब देखिए होता क्या है कि ये जो पीयूष ग्रंथि है, यह जो आपका पीयूष ग्लैंड है यानी pituitary gland जो है, यह एक साथ हमारे शरीर में जितने भी ग्लैंड्स होते हैं सब पर नियंत्रण रखने का काम करता है, सब पर control रखने का काम करता है। ठीक है, चूँकि यह सभी ग्रंथियों पर control रखता है इसीलिए हम इसे क्या बोलते हैं, मास्टर ग्लैंड भी बोलते हैं, यानी कि मास्टर ग्रंथि भी कहते हैं। ठीक है, तो एग्जाम में बहुत बार ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है कि किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि के नाम से जाना जाता है। पॉइंट इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। मास्टर ग्रंथि क्यों कहते हैं, क्योंकि यह हमारे शरीर में जितने भी ग्रंथियां हैं उन सभी ग्रंथियों को नियंत्रित करने का काम करता है। ठीक है, अब बात आती है कि पीयूष ग्रंथि सभी ग्लैंड को नियंत्रित करने का काम करता है, लेकिन पीयूष ग्रंथि को इसके लिए प्रेरित कौन करता है, तो पीयूष ग्रंथि को प्रेरित करने का काम करता है आपका हाइपोथैलेमस। ये भी इम्पोर्टेंट है, एग्जाम में बहुत बार रिपीट हुआ है, हाइपोथैलेमस।
ठीक है। जब आप +2 का क्लास करोगे, ठीक है, तो उसमें आपको यह सारा चीज़ बताया जाएगा, ठीक है, कि हाइपोथैलेमस का जो होता है वो क्या होता है। हालांकि हाइपोथैलेमस के बारे में मैंने वैसे बता रखा है जब मैंने ब्रेन बताया था, जिस समय बताया था कि ये क्या करता है, टेम्परेचर को मेंटेन करने का काम करता है। भूख, प्यास, नींद या फिर टेम्परेचर जो होता है उन सभी को ये क्या करता है, नियंत्रित करने का काम करता है, ठीक है। तो पीयूष ग्रंथि से इतने पॉइंट्स आप लोगों को याद रखने हैं। क्या है सुनिएगा, पीयूष ग्रंथि हमारे शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि है, ठीक है। उसके बाद पॉइंट क्या है कि पीयूष ग्रंथि स्थित कहाँ होता है, तो यह हमारे मस्तिष्क में स्थित होता है, पश्च मस्तिष्क में स्थित होता है, ठीक है। तो तीसरा पॉइंट क्या है कि हमारे शरीर में जितने भी ग्रंथियां होती हैं उन सभी ग्रंथियों को यह एक साथ क्या करता है, control करने का काम करता है। इसीलिए हम इसे क्या बोलते हैं, मास्टर ग्रंथि के नाम से बुलाते हैं, यानी मास्टर ग्लैंड कहते हैं। अब मास्टर ग्रंथि को क्या करता है, सपोर्ट कौन करता है, प्रेरित करने का काम कौन करता है, तो प्रेरित करने का काम करता है आपका हाइपोथैलेमस, ठीक है। अब होता है कि ये जो पीयूष ग्रंथि है इससे ग्रोथ हार्मोन का सिक्रेशन होता है, वृद्धि हार्मोन का सिक्रेशन होता है। ये वृद्धि हार्मोन क्या होता है, ये वृद्धि हार्मोन से क्या होता है, हमारे शरीर की जो हड्डियाँ होती है उसमें विकास होता है। हमारे शरीर की हड्डियों का जो विकास होता है वह वृद्धि हार्मोन के वजह से होता है। और इसी के वजह से क्या होता है कि कोई भी व्यक्ति जो होता है वह बौना या फिर लंबा होता है। मान लीजिए कि किसी के शरीर में यदि वृद्धि हार्मोन का सिक्रेशन कम होता है, ठीक है, तो उसकी जो लंबाई होगी वह कम होगी, ठीक है, उसका जो लंबाई जो होगा वह क्या होगा, उसका लंबाई बढ़ेगा ही नहीं, ठीक है। लेकिन यदि वृद्धि हार्मोन का सेक्रेशन ज़्यादा हो गया तो उसके शरीर का आकार जो होगा अपेक्षाकृत ज़्यादा बड़ा हो जाएगा। तो ये दोनों पॉइंट्स हैं, याद रखिएगा, ये सारे पॉइंट्स आपको याद रखने हैं, ठीक है। चलिए अब दूसरा हम लोग बात कर लेते हैं पीनियल ग्लैंड के बारे में। देखिए पीनियल ग्लैंड जो होता है ना, pituitary gland के ठीक नीचे स्थित होता है। मैंने अभी क्या कहा कि सबसे छोटी ग्रंथि है पीयूष ग्रंथि, ठीक है, लेकिन पीनियल ग्रंथि जो है ये भी हमारे शरीर की छोटी ग्रंथि है। ये भी एक मटर के दाने के आकार के बराबर होता है। आपका जो पीनियल ग्लैंड होता है यह मटर के दाने के आकार का होता है, ठीक है। इससे आपको बस एक ही पॉइंट याद रखना है कि इसे क्या कहा जाता है, बायोलॉजिकल क्लॉक कहा जाता है, ठीक है। बायोलॉजिकल क्लॉक, बायोलॉजिकल क्लॉक कहने का मतलब क्या होता है, बायोलॉजिकल क्लॉक का मतलब क्या होता है, सुनिएगा गौर से। आपने अक्सर गौर किया होगा कि यदि आप कोई भी काम करते हैं, या मान लीजिए कि आप रात में सोते हैं, उस समय माइंडसेट करके अगर सोते हैं कि हमको इतने बजे सुबह में उठना है, मान लीजिए आपने कोई टाइमिंग सेट किया कि 5 बजे हमको उठना चाहिए कल, क्योंकि कोई भी ज़रूरत काम हो तो 5 बजे अगर उठना है तो हमारे माइंड में ये चीज़ सेट हो जाता है कि 5 बजे उठना है, और आपका जो नींद है ऑटोमेटिक 5 बजे या फिर 5 बजे से कुछ समय पहले ही आपका नींद खुल जाएगा। तो ये मेंटेन करने का काम कौन करता है, ये इसको नियंत्रित करने का काम कौन करता है, तो इसको नियंत्रित करता है आपका पीनियल ग्लैंड। क्या बोलते हैं इसको, पीनियल ग्लैंड बोलते हैं। इसीलिए हम पीनियल ग्लैंड को बायोलॉजिकल क्लॉक बोलते हैं।
ठीक है, याद रहेगा, एग्जाम में पूछता है, याद रखिएगा कि बायोलॉजिकल क्लॉक किसे कहा जाता है? पीनियल ग्लैंड को कहा जाता है। पीनियल ग्लैंड का आकार कितना होता है? तो एक मटर के दाने के आकार के बराबर होता है। ठीक है, चलिए अब हम लोग अगला बात करते हैं थायराइड ग्रंथि। थायराइड ग्रंथि जो है वह हमारे गले में पाया जाता है। ठीक है, कहाँ पाया जाता है? गले में पाया जाता है थायराइड ग्रंथि। सुनिएगा गौर से, इंपॉर्टेंट है, इससे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन एग्जामिनेशन में आते हैं। थायराइड ग्रंथि जो है जो हमारे गले में पाया जाने वाला एक ग्रंथि है। ठीक है, होता क्या है, मान लीजिए कि ये आपका गला, इसका अगर हम थायराइड ग्रंथि के आकार की बात करें तो कुछ इस तरीके का होता है इसका आकार। ठीक है, हमारा जो गला होता है, ठीक है, ये जो गला है इसमें क्या होता है, ये इस आकार का आपका थायराइड ग्रंथि होता है। थायराइड ग्रंथि का काम क्या है? थायराइड ग्रंथि जो है यह थायरॉक्सिन हार्मोन का सेक्रेशन कराता है। किसका? थायरॉक्सिन का सेक्रेशन कराता है। ठीक है, थायराइड ग्रंथि जो है वह थायरॉक्सिन का सेक्रेशन कराता है, याद रखिएगा। क्वेश्चन एग्जामिनेशन में पूछता है कि थायरॉक्सिन का स्राव किस ग्रंथि से होता है, तो याद रखिएगा थायराइड ग्रंथि से थायरॉक्सिन का स्राव होता है। अब होता है क्या है कि थायरॉक्सिन के स्राव के लिए आयोडीन का होना बेहद जरूरी है। किसका होना जरूरी है? आयोडीन का। यदि आयोडीन नहीं है, मान लीजिए शरीर में आयोडीन की मात्रा कम है, तो क्या होगा? थायरॉक्सिन का सेक्रेशन नहीं हो पाएगा। ठीक है, और थायरॉक्सिन का सेक्रेशन नहीं होगा तो थायराइड ग्रंथि पर अतिरिक्त प्रेशर पड़ेगा, जिसके वजह से क्या होता है, थायराइड ग्रंथि का आकार बड़ा हो जाता है। और इसे हम एक डिजीज़ का नाम देते हैं, जिसे क्या बोला जाता है, क्या कहा जाता है? घेघा रोग कहा जाता है, ग्वाइटर रोग कहा जाता है या गलगंड रोग कहा जाता है। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि पॉइंट समझ में आएगा होगा। फिर से सुनिएगा, थायराइड ग्रंथि जो होता है हमारे गले में स्थित होता है, ठीक है, जिससे थायरोक्सिन हार्मोन का सेक्रेशन होता है। थायरोक्सिन के स्राव के लिए किसका होना अनिवार्य है? आयोडीन का होना अनिवार्य है। यदि आयोडीन ना मिले तो क्या होगा? आयोडीन ना मिले तो थायरोक्सिन का निर्माण नहीं होगा, और यदि थायरोक्सिन का निर्माण नहीं होगा तो क्या होगा? थायराइड ग्रंथि पर अतिरिक्त दबाव पड़ेगा, और यदि अतिरिक्त दबाव पड़ेगा उसके निर्माण के लिए तो उसका आकार अपेक्षाकृत बड़ा हो जाएगा, और बड़ा हो जाएगा तो वह एक डिजीज़ का रूप ले लेगा, जिसे हम क्या कहेंगे? ग्वाइटर डिजीज़ बोलेंगे, घेघा रोग बोलेंगे। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। अब देखिए, ये जो आपका थायराइड ग्रंथि है, इसके चारों कोने पर बिंदुदार एक और ग्रंथि पाई जाती है, जिसे हम बोलते हैं पाराथायराइड ग्रंथि, पैराथायराइड ग्रंथि बोलते हैं। ठीक है, ये जो चार है पैराथायराइड ग्रंथि बोलते हैं इसको, याद रखिएगा। एकमात्र ऐसा ग्रंथि है जिसकी संख्या हमारे शरीर में कितनी है? चार है। पैराथायराइड ग्रंथि की संख्या हमारे शरीर में कितनी है? चार। एकमात्र ग्रंथि ऐसा है जिसकी संख्या चार है। ठीक है, मैक्सिमम एक ग्रंथि है, दो ग्रंथि है, लेकिन यह एकमात्र ऐसा ग्रंथि है जिसकी संख्या चार होती है। ठीक है, सभी का नाम सेम है, पैराथायराइड ही बोलते हैं चारों को। ठीक है, कहाँ होता है? तो थायराइड ग्रंथि के चारों कोने पर ये स्थित होता है। इसका काम क्या है? तो ये जो है हमारे शरीर में बेसिकली कैल्शियम को मेंटेन करने का काम करता है। किसका? कैल्शियम मेंटेन करने का काम करता है ये।
कौन? पैराथायराइड ग्रंथि जो है किसको मेंटेन करता है हमारे शरीर में? कैल्शियम। और आपको पता है कि कैल्शियम हमारे शरीर के लिए बेहद ज़रूरी होता है, ठीक है। ज़रूरी क्यों? क्योंकि हमारे शरीर का जो हड्डी बना हुआ है वह कैल्शियम फॉस्फेट का बना हुआ है, और अगर कैल्शियम मिलता है तो हमारे शरीर का बोन जो होता है वो स्ट्रॉन्ग रहता है, ठीक है। देखिए, अक्सर आपने सुना होगा किसी व्यक्ति का अगर हड्डी कमज़ोर होता है तो उसका कारण क्या होता है? कैल्शियम की कमी का होना। अब होता क्या है कि कभी कभार हम लोग सोचते हैं कि भाई हम इसको कैल्शियम दे रहे हैं, कैल्शियम का बहुत सारा टैबलेट भी दे रहे हैं या कैल्शियम युक्त भोज्य पदार्थ भी दे रहे हैं, फिर भी इसका हड्डी कमज़ोर क्यों? तो होता क्या है कि आपका जो thyroid gland होता है, ठीक है ना, thyroid gland क्या करता है? कैल्शियम को शरीर के सभी भागों में भेजने का काम करता है। अगर मान लीजिए parathyroid gland जो होता है, parathyroid gland अगर प्रॉपर वर्क नहीं कर रहा है तो आप कितना भी कैल्शियम खा लो, आपके शरीर के एक पार्ट से दूसरे पार्ट तक कैल्शियम नहीं जाएगा। और यदि कैल्शियम नहीं जाएगा तो आपका हड्डी जो होता है वह धीरे धीरे कमज़ोर होना स्टार्ट होगा। अब बात आती है कैल्शियम नहीं मिलेगा तो हड्डी कमज़ोर क्यों होगा? तो हमारे शरीर में मेटाबॉलिज्म क्रिया होने के लिए कैल्शियम का ज़रूरत है, ठीक है। अगर कैल्शियम एक्सटर्नली रूप से नहीं मिल रहा है तो यह हड्डियों से कैल्शियम लेना स्टार्ट करेगा, जिसके वजह से क्या होगा, हड्डियाँ कमज़ोर हो जाएगी, हड्डियों में छिद्र हो जाता है और इसे क्या बोलते हैं? ऑस्टियोपोरोसिस बोलते हैं, ठीक है। किस नाम से बुलाते हैं इस बीमारी को? हड्डियाँ कमज़ोर होने या छिद्र होने वाले को ऑस्टियोपोरोसिस के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो कैल्शियम की कमी से ये रोग होता है, ठीक है, याद रहेगा। पैराथायराइड ग्रंथि का काम क्या है? कैल्शियम की मात्रा को मेंटेन करना और शरीर के सभी भागों में इसको ट्रांसफर कराने का काम है, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं हम लोग अग्न्याशय। अग्न्याशय जो है हमारे शरीर की सबसे बड़ी मिश्रित ग्रंथि है। मैंने मिश्रित वर्ड यूज किया, क्यों? क्योंकि मैंने जिस समय स्टार्ट किया था उसी समय कहा था कि ग्रंथि तीन तरीके के, एक अंतःस्रावी, बाह्यस्रावी और एक मिश्रित। अंतःस्रावी ग्रंथि से हार्मोन का सेक्रेशन होगा, बाह्यस्रावी ग्रंथि से एंजाइम्स का सेक्रेशन होगा और मिश्रित ग्रंथि से दोनों चीज़ों का सेक्रेशन होता है, यानी कि ये अंदर और बाहर दोनों क्या कराता है, सेक्रेशन कराता है केमिकल का, ठीक है। तो ये क्या है, हमारे शरीर की पेनक्रियाज जो है हमारे शरीर की सबसे बड़ी मिश्रित ग्रंथि है, ठीक है, याद रहेगा। हमारे शरीर की सबसे बड़ी मिश्रित ग्रंथि कौन सी है? पेनक्रियाज, ठीक है। अब ये जो होता है ये तीन प्रकार की कोशिका से मिलकर के बना होता है, तीन प्रकार की कोशिका, एक तो अल्फा, ठीक है, एक होता है आपका बीटा और एक क्या होता है गामा, ठीक है। अल्फा, बीटा और गामा, ये तीन प्रकार की कोशिका से मिलकर के बना होता है। इसमें आपको सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बीटा सेल। बीटा सेल क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि बीटा सेल से ही जो होता है वो बना होता है islets of Langerhans. Beta cell से ही क्या बना होता है? आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस, जिसे हम हिंदी में क्या बोलते हैं?
हिंदी में लैंगरहैंस की द्वीपिकाएँ बोलते हैं। सबसे पहले इसको लैंगरहैंस ने देखा था, ठीक है, इसके बारे में बताया था, इसलिए उन्हीं के नाम पर इसका नाम दे दिया गया लैंगरहैंस की द्वीपिकाएँ। चूँकि ये जो होता है, ये जो सेल होता है, इसका स्ट्रक्चर होता है द्वीप के जैसा, आइलेट्स के जैसा, ठीक है, और इसको लैंगरहैंस ने देखा था, इसीलिए इसका नाम क्या दे दिया गया है, आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस। तो बीटा सेल का बना होता है आपका आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस, यानी कि लैंगरहैंस की द्वीपिकाएँ। और ये जो इससे कौन सा हार्मोन सेक्रेट होता है, तो इंसुलिन नामक हार्मोन सेक्रेट होता है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। इंसुलिन क्या कराता है, हमारे शरीर में जो ग्लूकोज का लेवल होता है, ठीक है, ग्लूकोज का जो लेवल होता है इसको क्या करता है, मेंटेन करने का काम करता है। अगर मान लेते हैं किसी के शरीर में इंसुलिन का स्राव अगर कम हो रहा है तो क्या होगा, उसके शरीर में ग्लूकोज या कह लें चीनी का लेवल धीरे धीरे बढ़ता चला जाएगा, जो एक रोग का रूप ले लेगा, जिसे हम बोलते हैं मधुमेह, ठीक है। तो क्वेश्चन पूछता है एग्जामिनेशन में, मधुमेह किसकी कमी से होता है, तो मधुमेह होता है इंसुलिन की कमी से। क्यों? क्योंकि अगर इंसुलिन नहीं होगा शरीर में, इंसुलिन की कमी हो जाएगी शरीर में, तो चीनी का लेवल ऑटोमेटिक बढ़ेगा हमारे शरीर में, ठीक है, जिसके वजह से क्या होगा, वह रोग का रूप ले लेगा और उसे हम क्या कहेंगे, मधुमेह कहेंगे। तो इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछता है कि इंसुलिन का स्राव कहाँ से होता है, तो अग्नाशय के लैंगरहैंस की द्वीपिकाओं से, ठीक है। इंसुलिन जो होता है कौन से कोशिका से, तो बीटा सेल से। कौन से कोशिका, बीटा कोशिका से क्या होता है, इंसुलिन का सेक्रेशन होता है। अब बात आता है कि इंसुलिन की कमी से होता कौन सा रोग है, तो मधुमेह। और मधुमेह से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है, तो सबसे पहले तो हम बोलेंगे लैंगरहैंस की द्वीपिका। यदि ऑप्शन में ना रहे लैंगरहैंस की द्वीपिका, तब हम जवाब देंगे अग्न्याशय। ओके, इंपॉर्टेंट है ये दोनों पॉइंट, आप लोग जितने भी पॉइंट्स मैंने इसका बताया वो सारा याद रखिएगा। ओके, चलिए अब हम लोग बात करते हैं अधिवृक्क। क्या है, एड्रिनल ग्लैंड। एड्रिनल ग्लैंड हमारे शरीर में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता है। मैंने पढ़ाया था जब आपको क्या किडनी, तो आपको बताया था जो किडनी होता है, देखिएगा यहाँ पर जो हमारे शरीर में किडनी होता है, मान लीजिए ये आप हमारे शरीर की किडनी है, ठीक है, ठीक है, तो किडनी के ठीक ऊपर क्या होता है, एक ग्लैंड पाया जाता है कुछ इस टाइप का। तो इसे ही हम किस नाम से बुलाते हैं, अधिवृक्क या एड्रिनल ग्लैंड के नाम से जानते हैं। चूँकि ये वृक्क के ऊपर है ना, ठीक है, तो वृक्क से रिलेट करके नाम दे दिया गया है अधिवृक्क, ठीक है। मैंने अधिवृक्क के बारे में डिटेल में पिछले वीडियो में डिस्कस करा रखा है, आप उसको देख सकते हैं। हम इसमें बेसिकली बात करेंगे कि इससे हार्मोन कौन सा सेक्रेट होता है। तो अधिवृक्क यानी एड्रिनल ग्लैंड से एड्रीनलिन हार्मोन स्रावित होता है। कौन सा? एड्रीनलिन हार्मोन स्राव होता है। अब एड्रीनलिन हार्मोन जो स्राव होता है इसका काम क्या है, तो ये क्या होता है, आपातकालीन स्थिति में स्रावित होता है। आपातकालीन कहने का मतलब किसी प्रकार का टेंशन आ जाना, एकाएक किसी भी तरह का प्रतिकूल परिस्थिति हम कह लें, ठीक है। तो ये सब जो होता है तो उस समय डर, भय, इन सभी गुस्सा, इन सभी के समय एड्रेनलिन हार्मोन स्रावित होता है, ठीक है, जो क्या करता है, हमारे शरीर को सेव करने का काम करता है। इसीलिए एड्रेनलिन हार्मोन को आपातकालीन हार्मोन भी कहा जाता है। और इसे ये जो होता है एड्रेनलिन हार्मोन, ये अल्प समय के लिए स्रावित होता है, ठीक है। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, लरो और उरो हार्मोन के नाम से भी जानते हैं। तो क्वेश्चन पूछता है एग्जामिनेशन में, आपातकालीन हार्मोन किसे बोलते हैं, तो एड्रेनलिन हार्मोन, और यदि ग्रंथि कह ले तो एड्रिनल ग्रंथि या अधिवृक्क, ओके, ठीक है। उसके बाद कहता है कि क्या कहेगा, एड्रेनलिन हार्मोन का स्राव कहाँ से होता है, तो एड्रिनल ग्लैंड या अधिवृक्क से होता है। और एड्रिनल ग्लैंड का और काम है, ठीक है, एड्रिनल ग्लैंड से और स्रावित होता है क्या, दो और हार्मोन है, ठीक है, वो स्रावित होता है और क्या करता है, हमारे शरीर में ग्लूकोज और वाटर लेवल को भी क्या करता है, मेंटेन करने का काम करता है। उसका नाम क्या है, एपिनेफ्रिन और नॉर एपिनेफ्रिन, याद रखिएगा क्या नाम है, एपिनेफ्रिन और नॉर एपिनेफ्रिन, जो क्या करता है, मेंटेन करने का काम करता है, किसको, ग्लूकोज लेवल को, यानी ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स और मिनरलोकॉर्टिकॉइड्स, ठीक है। तो ये पॉइंट याद रखिएगा, ग्लूकोज और वाटर को मेंटेन करने का भी काम एड्रिनल वृक्क के यानी एड्रिनल ग्रंथि के माध्यम से ही होता है, अधिवृक्क के माध्यम से ही होता है। तो मैंने जितने भी पॉइंट्स बताए, ठीक है, उम्मीद करते हैं कि सारा पॉइंट्स समझ में आ गया होगा आप लोगों को, ठीक है। इस वीडियो को आप लोग एक दो बार और देख लीजिएगा ताकि ग्रंथि से रिलेटेड जितने भी पॉइंट्स हैं वो सारा आपका क्लियर हो सके। क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे ह्यूमन ब्रेन के बारे में। इससे पहले मैंने control and coordination चैप्टर का दो पार्ट करा रखा है, जिसमें मैंने प्लांट के बारे में बता रखा है कि उसमें किस तरीके से नियंत्रण और समन्वय होता है, प्लांट्स हार्मोन के बारे में बता रखा है और तंत्रिका कोशिका के बारे में भी बता रखा है, ठीक है। देखिए, मैंने पिछले क्लास में बताया था कि जो तंत्रिका तंत्र होता है वह तीन चीज़ों का सम्मिलित रूप है, जिसमें मैंने बताया था एक था तंत्रिका कोशिका, एक था मेरुरज्जु और दूसरा क्या था, मस्तिष्क, तीसरा, ठीक है। तो तंत्रिका कोशिका मैंने ऑलरेडी बता रखा है, ठीक है। मेरुरज्जु जो है वह क्या है, मस्तिष्क का ये जो पार्ट नज़र आ रहा है इसको हम लोग मेरुरज्जु बोलते हैं, जिसमें बहुत सारे छोटे छोटे धागे के जैसी संरचना होती है, जो क्या करता है, नियंत्रण और समन्वय में मदद करता है और सूचनाओं का आदान प्रदान कराता है, ठीक है। मेरुरज्जु के बारे में आप इतना याद रख सकते हैं। आज हम लोगों का मेन फोकस है ह्यूमन ब्रेन पर, कि ब्रेन से रिलेटेड जितने भी पॉइंट्स एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं, चाहे वह बोर्ड के एग्जामिनेशन में हो या फिर जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस होते हैं, उसमें जो भी ब्रेन से रिलेटेड, मस्तिष्क से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस पूछे जाएंगे वो सारा हम लोग इसमें डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात कर लें मानव मस्तिष्क। मानव मस्तिष्क है क्या? अगर आपसे कोई क्वेश्चन करे कि मानव मस्तिष्क है क्या, तो याद रखिएगा, मानव मस्तिष्क जो है हमारे शरीर का बहुत ही महत्वपूर्ण अंग है जो नियंत्रण और समन्वय में मदद करता है। याद रहेगा, मस्तिष्क क्या है? मानव शरीर का बहुत ही महत्वपूर्ण अंग है जो कि नियंत्रण और समन्वय में मदद करता है। ठीक है, मानव मस्तिष्क का भार भी कभी कभी पूछ लेता है कि भार कितना होता है, तो याद रखिएगा इसका जो भार होता है वह लगभग 1400 ग्राम के करीब होता है। ठीक है, याद रहेगा कितना, 1400 ग्राम के करीब क्या होता है, मानव मस्तिष्क का भार होता है। कभी कभार ऑप्शन में आपका 1350 ग्राम भी रह सकता है, 1450 ग्राम भी रह सकता है। तो आप लोग एवरेज उसमें ऑप्शन के हिसाब से देखिएगा और जो एवरेज लगे उस पर टेक आउट कीजिएगा। ठीक है, तो क्या है, मस्तिष्क का भार कितना होता है, 1400 ग्राम होता है। अब देखिए, ह्यूमन ब्रेन जो है, ह्यूमन ब्रेन एक हड्डी के ढांचे में बंद रहता है जिसको हम लोग खोपड़ी बोलते हैं। इंग्लिश में इसको क्या कहते हैं, क्रेनियम कहते हैं। ठीक है, तो क्वेश्चन इस तरीके से पूछ सकता है कि ये जो मानव का मस्तिष्क है, ये जो इंटरनल पार्ट है, यह किसके अंदर बंद रहता है, तो एक हड्डी का खोखला भाग होता है और उस हड्डी के पार्ट को क्या बोलते हैं हम लोग, क्रेनियम कहते हैं। ठीक है, हड्डी से याद आई, हड्डी किसका बना होता है, कैल्शियम फॉस्फेट का बना होता है, ये भी याद रखिएगा। ठीक है, तो इतना पॉइंट आपको मस्तिष्क के बारे में समझना जरूरी था। अब देखिए, जब ये मस्तिष्क क्रेनियम के अंदर बंद रहता है तो मस्तिष्क का जो पार्ट है, मस्तिष्क का जो सबसे बाहरी पार्ट है, जो झिल्ली है, है ना, उसमें 3 लेयर पाए जाते हैं। ठीक है, मस्तिष्क जो झिल्ली से घिरा होता है वह 3 लेयर का बना होता है। उन तीनों लेयरों के नाम आपको याद रखना है। क्या है, ड्यूरामेटर है, आर्केनाइट है और पायामीटर है। ठीक है, और इन्हीं तीनों लेयरों के सम्मिलित रूप से हम लोग क्या बोलते हैं, मेनिनजीज बोलते हैं। ड्यूरामेटर, आर्केनाइट और पायामीटर तीनों को सम्मिलित रूप से क्या कहते हैं, मेनिनजीज कहते हैं। कभी कभार आप लोगों ने सुना होगा एक रोग का नाम, मेनिनजाइटिस रोग। तो मेनिनजाइटिस क्या है, तो कभी कभार मेनिनजीज में, है ना, सूजन आ जाता है, और जब मेनिनजीज में सूजन आ जाता है तो इसी रोग को हम लोग किस नाम से जानते हैं, मेनिनजाइटिस रोग के नाम से जानते हैं। ठीक है, याद रहेगा, मानव मस्तिष्क का जो ऊपरी पार्ट होता है वह 3 लेयरों का बना होता है। ठीक है, तीनों लेयरों को सम्मिलित रूप से मेनिनजीज कहते हैं। वह लेयर कौन सा है, ड्यूरामेटर, आर्केनाइट और पायामीटर। अब देखिए, ये जो तीनों लेयर है, तीनों लेयर के मध्य में, या ऐसे कह लें मेनिनजीज के मध्य में क्या होता है, एक लिक्विड भरा होता है, द्रव भरा होता है, जो क्या कराता है, मस्तिष्क को जितने भी बाहरी आघात होते हैं, चोट होते हैं, उनसे सुरक्षा प्रदान करने का काम करता है। तो उस द्रव का नाम क्या है, तो उस द्रव का नाम है सेरिब्रोस्पाइनल द्रव। क्या नाम है, सेरिब्रोस्पाइनल द्रव नाम है उसका, जो कि मेनिनजीज में स्टोर रहता है और मस्तिष्क को जितने भी बाहरी आघात होते हैं, बाहरी चोट होते हैं, उनसे क्या करता है, सुरक्षा प्रदान करता है। ठीक है, समझ में आ गया। चलिए अब हम लोग आगे बात करते हैं कि मस्तिष्क जो है, मानव मस्तिष्क, इसको तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है। कौन कौन से पार्ट? तो एक है अग्र मस्तिष्क, एक है मध्य मस्तिष्क और एक है पश्च मस्तिष्क। आप यहाँ पर डायग्राम देख रहे होंगे, ये वाला जो आपका एरिया नज़र आ रहा है, ठीक है, ये वाला एरिया, इस एरिया को हम लोग अग्र मस्तिष्क के नाम से जानते हैं। किस नाम से जानते हैं? अग्र मस्तिष्क के नाम से जानते हैं। और इस, ठीक है, चलिए अब ये इतना वाला एरिया देख रहे होंगे आप, ये जो एरिया आपको नज़र आ रहा है, ये एरिया को मध्य मस्तिष्क बोलते हैं। और ये वाला जो एरिया आपका बच रहा है, इस एरिया को पश्च मस्तिष्क के नाम से जानते हैं। तो जनरली मानव मस्तिष्क के कितने भाग? तीन भाग। कौन कौन सा? अग्र मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क और पश्च मस्तिष्क। अब हम लोग बात कर लेते हैं अग्र मस्तिष्क के बारे में, ठीक है। तो देखिए अग्र मस्तिष्क जो होता है इसको तीन भाग में डिवाइड किया गया है, जिसमें है आपका सेरिब्रम, ठीक है, डायनसेफेलॉन और घ्राणपिंड, ठीक है। इसको याद रखिएगा, एक होता है सेरिब्रम और एक होता है सेरिबेलम, तो दोनों में कंफ्यूज नहीं करना है। सेरिब्रम जो है वह अग्र मस्तिष्क का भाग है और देखिए यहाँ पर सेरिबेलम जो है वह पश्च मस्तिष्क का भाग है। तो कभी कभार कंफ्यूजन क्रिएट करने के लिए ऑप्शन में यह भी दे दिया जाएगा, तो उस समय कंफ्यूज नहीं करनी है, ठीक है। अग्र मस्तिष्क के कौन कौन से भाग हो गए? सेरिब्रम, डायनसेफेलॉन और घ्राणपिंड। अब देखिए सेरिब्रम जो है हमारे मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग होता है, ठीक है। ये जो हमारा मस्तिष्क है, ठीक है, उसका सबसे बड़ा भाग कौन होता है? सेरिब्रम। लगभग 3/4 भाग जो होता है वो आपका सेरिब्रम का ही होता है। उसके बाद आपके जितने भी पश्च मस्तिष्क या मध्य मस्तिष्क या उनसे रिलेटेड जो पार्ट्स होते हैं वो आते हैं मात्र 1/4 में, ठीक है। बाद बाकी आपका जो 3/4 होता है वो आपका कौन सा होता है? आपका सेरिब्रम होता है, जो कि मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग है, ठीक है। अब देखिए सेरिब्रम का काम क्या है, तो सेरिब्रम जो है, सेरिब्रम का सबसे मेन काम क्या है? याददाश्त बनाए रखना और इससे भी ज़्यादा ऐच्छिक क्रियाओं का नियंत्रण करना। अब देखिए ऐच्छिक क्रिया का मतलब क्या होता है? देखिए क्रियाएं दो तरीके के, एक ऐच्छिक और एक अनैच्छिक। एक यांत्रिक भी होता है लेकिन हम उसको डिस्कस नहीं करेंगे। तो देखिए ऐच्छिक क्रिया का मतलब होता है वैसा क्रिया जो हमारे इच्छा के अनुरूप हो, ऐच्छिक क्रिया कहलाएगा। और जो क्रिया हमारे इच्छा के अनुसार नहीं होता है, जैसे हमारे शरीर में बहुत सारे ऐसी क्रियाएं होती हैं जैसे कि श्वसन, हृदय का धड़कन, यानी हृदय जो धड़कता है वो, ये हमारे इच्छा के अधीन नहीं है। हम चाहें अगर धड़कन को रोकना तो भी हम चाहें तो नहीं रोक सकते हैं, ठीक है। इसका जब रुकना होगा रुक जाएगा, लेकिन हम कितना भी कोशिश कर लें ये नहीं रुकेगा, यानी हमारी ये इच्छा के अधीन नहीं है। तो जो इच्छा के अधीन होता है उसे ऐच्छिक बोलते हैं, जो इच्छा के अधीन नहीं होता है उसे अनैच्छिक कहते हैं। तो हमारा जो सेरिब्रम है वह ऐच्छिक क्रियाओं का नियंत्रण करता है, ठीक है। यानी हम जैसे किसी भी चीज़ को, जैसे हम मार्कर को हाथ में पकड़े हुए, ये हमारी इच्छा के अनुसार है, तो ये किसके द्वारा नियंत्रित किया जा रहा है? तो ये नियंत्रित किया जा रहा है सेरिब्रम के द्वारा। ओके, समझ में आ गया। चलिए अब हम लोग आते हैं डायनसेफेलॉन पर। डायनसेफेलॉन जो है इसको भी दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया है, एक तो आपका आता है हाइपोथैलेमस और एक आता है थैलेमस, ठीक है। दोनों का काम लगभग बराबर है, लेकिन फिर भी इसको हम लोग देख लेते हैं। हाइपोथैलेमस जो है ये किसका काम, कौन सा काम कराता है, तो भूख, प्यास और ताप को नियंत्रित करने का काम करता है। हमें जो कभी भूख का आभास होता है, ठीक है, प्यास लगता है, या फिर डिफरेंट टाइप के टेम्परेचर का आभास होता है, ठंडा गर्म, ये सभी टेम्परेचर, भूख, प्यास, इन सभी चीज़ों का नियंत्रण कौन करता है, तो ये करता है हाइपोथैलेमस या कह लें डायनसेफेलॉन। ठीक है, हाइपोथैलेमस के साथ साथ एक और पार्ट होता है डायनसेफेलॉन का जिसको थैलेमस बोलते हैं, और यह भी टेम्परेचर को ही क्या करता है, हमें बताता है कि टेम्परेचर, मतलब आभास दिलाता है टेम्परेचर का। ठीक है, चलिए, तो अग्र मस्तिष्क से रिलेटेड सारा पॉइंट आप लोगों को समझ में आ गया हो। अग्र मस्तिष्क को प्रमस्तिष्क, सेरिब्रम को प्रमस्तिष्क भी बोलते हैं, याद रखिएगा। ठीक है, चलिए अब हम लोग आते हैं सेकंड मध्य मस्तिष्क पर। ठीक है, मध्य मस्तिष्क का उतना ज़्यादा एग्जामिनेशन में से नहीं पूछा जाता, लेकिन फिर भी याद रखिएगा मध्य मस्तिष्क के भी दो पार्ट, एक सेरिब्रल और एक होता है कार्पोरा क्वाड्रिजेमिना। देखिए ये जो पार्ट है ये याद रखिएगा, कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में जब आप जाएंगे तो उसमें आपसे इन सभी चीज़ों के बारे में पूछ लिया जाएगा कि कार्पोरा क्वाड्रिजेमिना जो है वह कौन से मस्तिष्क का भाग है, या सेरिब्रल या फिर सेरिब्रम या फिर सेरिबेलम किसका भाग है। तो याद रखिएगा तीनों नाम मिलता जुलता है तो प्रॉब्लम हो सकता है एग्जाम में। तो सेरिब्रम अग्र मस्तिष्क, सेरिब्रल मध्य मस्तिष्क, सेरिबेलम पश्च मस्तिष्क, तो नाम आप लोगों को याद रखना चाहिए। ठीक है, तो सेरिब्रल और कार्पोरा क्वाड्रिजेमिना जो है वह मध्य मस्तिष्क का भाग है और इसका काम क्या है, तो हम जितनी भी चीज़ों को देखते हैं, सुनते हैं, यानी कह लें सुनने और देखने जैसी क्रियाओं का जो नियंत्रण होता है वह किसके द्वारा होता है, तो वो आपका होता है मध्य मस्तिष्क के द्वारा, यानी कह लें सेरिब्रल और कार्पोरा क्वाड्रिजेमिना के सम्मिलित रूप से। ठीक है, तो याद रहेगा देखने और सुनने जैसी क्रियाओं का नियंत्रण किसके द्वारा होता है, मध्य मस्तिष्क के द्वारा होता है। चलिए अब हम लोग आते हैं लास्ट पश्च मस्तिष्क के तरफ। देखिए पश्च मस्तिष्क को भी तीन भाग में डिवाइड किया गया है, एक सेरिबेलम, दूसरा मेडुला ऑब्लांगेटा और तीसरा पॉन्स वेरोलाई। ठीक है, मैंने जब पिछला वीडियो बताया था आप लोगों का, उसमें एक बताया था किडनी वाला जो बताया था उत्सर्जन वाले चैप्टर में, उसमें मैंने कहा था मेडुला, याद होगा कि किडनी के ऊपर एक अधिवृक्क पाया जाता है और उसका जो एक पार्ट होता है मेडुला। ठीक है, तो वो मेडुला और ये मेडुला दोनों अलग अलग चीज़ें हैं, याद रखिएगा। ठीक है, मेडुला कहेगा तो अधिवृक्क का पार्ट और मेडुला ऑब्लांगेटा कहेगा तो पश्च मस्तिष्क या मस्तिष्क का पार्ट। ठीक है, तो पश्च मस्तिष्क को भी तीन भाग में, एक तो सेरिबेलम, मेडुला ऑब्लांगेटा और पॉन्स वेरोलाई। अब तीनों का काम देख लेते हैं। सेरिबेलम का काम क्या है, तो शरीर का जो संतुलन बनाना होता है, शरीर जो संतुलन बनाए रखता है, इसके लिए कौन जिम्मेदार है, सेरिबेलम। यानी कह लें जब हमारा जो शरीर है, हमारे शरीर का जो संतुलन बना रहता है, यह किसके वजह से, पश्च मस्तिष्क का जो सेरिबेलम है इसके वजह से, यानी संतुलन को नियंत्रित करने का काम कौन करता है? सेरिबेलम करता है, ठीक है। अभी मैंने एक चीज़ कहा था कि जो जितने भी ऐच्छिक क्रियाएं होती हैं उसका नियंत्रण कौन करता है? सेरिब्रम करता है। अब बात आता है ऐच्छिक क्रिया का नियंत्रण तो सेरिब्रम करता है, लेकिन अनैच्छिक क्रिया का नियंत्रण कौन करेगा? तो अनैच्छिक क्रिया का नियंत्रण आपका करेगा मेडुला ऑब्लांगेटा। क्या करेगा? Medulla oblongata. अब ये अनैच्छिक क्रिया जैसे श्वसन दर हो गया, मैंने लिखा ही होगा, श्वसन दर, हृदय की धड़कन, ठीक है, या फिर गर्भाशय, इन सभी चीज़ों में, या फिर आंतरिक जो पाचन वगैरह क्रियाएं होती है, इन सभी चीज़, ये जो सारा चीज़ है ये सारा क्या है? अनैच्छिक क्रिया है, ठीक है। तो इन सभी चीज़ों का नियंत्रण किसके माध्यम से होता है? मेडुला ऑब्लांगेटा के माध्यम से होता है। तो याद रखेंगे मेडुला ऑब्लांगेटा जो है जनरली अनैच्छिक क्रिया का नियंत्रण करता है। नेक्स्ट आपका लास्ट है पोन्स वेरोलाई। पोन्स वेरोलाई है जो वो किसका नियंत्रण करता है? आंसू और लार का, ठीक है। हमारे आंखों से जो आंसू आता है या मुख से जो लार ग्रंथि से जो लार स्रावित होता है, उन सभी चीज़ों का नियंत्रण कौन करता है? आपका पोन्स वेरोलाई करता है, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि ये सारा पॉइंट आप लोगों को समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो चलिए, अगर ये सारा पॉइंट आप लोगों को समझ में आ गया होगा तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। एक दो बार इस वीडियो को आप देखेंगे तो इसमें जितने भी पॉइंट दिए गए हैं वो सारा चीज़ आप लोगों को समझ में आ जाएगा, ठीक है। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आप लोगों के लिए अग्र मस्तिष्क और पश्च मस्तिष्क का है, ठीक है। इससे बहुत सारे एग्जामिनेशन में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो इसको याद रखिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।